नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि जब आप 1000 स्क्वायर फीट का घर बनाते हैं तो उसकी Construction Cost कितनी आएगी। जी हाँ दोस्तों, हमने यहाँ पर काफ़ी सेवरल फैक्टर लिए हैं अलग-अलग क्लास के अकॉर्डिंग, ठीक है ना। तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि आपको समझ में जाए, ठीक है ना। हम ये जो आपको Construction Cost बताएंगे 1000 स्क्वायर फीट के लिए, ये लॉकडाउन के बाद की है, मतलब जब अभी ओपन हुआ है लॉकडाउन तब क्या लेबर चार्ज रहेगी, क्या कॉन्ट्रैक्टर चार्ज रहेगा, उसके अकॉर्डिंग आपके घर की कॉस्ट कितनी आएगी, इसके बारे में हम देखेंगे, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले जो फैक्टर आता है, सबसे पहला फैक्टर डिपेंडिंग फैक्टर ये होता है आपका कि आप कौन सी क्लास का घर बनाना चाह रहे हैं। हमारे पास तीन क्लास होती है, class C, class B and class A. अब ए, बी और सी, इन तीनों क्लास में डिफरेंस क्या होता है इसके बारे में हम देखते हैं। देखिए स्टूडेंट, यदि आप क्लास सी में घर बनाना चाहते हैं, मतलब कि आपको जो भी कॉन्ट्रैक्टर है वो अच्छा नहीं मिलेगा, जो भी मटेरियल है उसकी क्वालिटी बहुत डाउन होगी, ठीक है ना, आपको घर में फिनिशिंग देखने को नहीं मिलेगी। इस तरीके के घर को हम क्लास सी में रखते हैं, इसलिए इसकी Construction Cost कम आती है। साढ़े सात सौ से साढ़े आठ सौ पर स्क्वायर फीट तक का इसका चार्ज लेते हैं, ठीक है। लेकिन यदि हम बात करें क्लास बी में, तो आपको क्लास बी में थोड़े मीडियम रेंज में आपको अच्छा कॉस्ट मिल जाती है घर की। इसमें आपको ब्रिक्स, सीमेंट, सरिया, कॉन्ट्रैक्टर, लेबर, ये सभी चीज़ें आपको अच्छी मिल जाती है, ठीक है ना। मीडियम साइज, मीडियम लेवल की आपको लेबर मिल जाती है, आपका मटेरियल मिल जाता है, इससे आपको Construction करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, ठीक है ना। मतलब आपको जो भी कॉन्ट्रैक्टर है वो आपको बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क करके देगा, बट उसकी जो लिमिट है वो है आपकी 1000 से लेकर 1200 स्क्वायर फीट तक, ठीक है। नॉर्मली जो भी घर बनते हैं नॉर्मल लेवल में, वो हम क्लास बी में ही प्रेफर करते हैं, ठीक है ना। मतलब 1000 से 1200 स्क्वायर फीट तक का आप उसका चार्ज ले सकते हैं। लेकिन यदि आप क्लास ए में घर बनाना चाह रहे हैं, इट मीन्स आपकी खुदाई से लेकर आपके घर के फिनिशिंग तक सब कुछ, पेंट वगैरह सब आपको मतलब एक तरीके से वो ताला लगा के देगा आपके घर में, आपको उसमें सिर्फ सामान रखना है लाकर। तो ऐसे घर आपको क्लास ए में आएंगे। इसकी जो Construction Cost होगी वो हाई होगी। क्यों? क्योंकि इसमें लेबर काफ़ी स्किल्ड होगी, कॉन्ट्रैक्टर काफ़ी अच्छे लेवल का होगा, साथ ही साथ जो भी वो मटेरियल यूज़ करने वाला है वो बहुत ही कंपनी का ब्रांडेड यूज़ करेगा। जैसे जो डोर्स वगैरह होते हैं, फेंस वगैरह होते हैं, टाइल्स वगैरह होती है, सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का वो आपको देने वाला है, ठीक है ना। तो इसलिए वो उसकी जो चार्ज है वो भी ज़्यादा लेता है, 1500 से 2500 पर स्क्वायर फीट का इसका एरिया रहता है। अब ये जो वैल्यू डिफर कर रही है सिर्फ मटेरियल और लेवल के अकॉर्डिंग हो रही है, ठीक है ना। जो भी आपका मटेरियल है वो थोड़ा सा आपको डिफर करेगा, ठीक है।
इस तरीके से हम इसको निकाल सकते हैं। अब इसमें जो फैक्टर डिपेंडिंग होता है वो होता है आपका ओनर का। देखिए ओनर ही सब कुछ होता है, घर का मालिक चाहे तो वो कॉन्ट्रैक्टर से विथ मटेरियल और लेबर के साथ घर बनवा सकता है, ठीक है ना। तो ये कॉन्ट्रैक्टर काम करेगा, यहाँ पर सारा काम कॉन्ट्रैक्टर है, आपको कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। क्लास ए में तो आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट सभी चीज़ें अच्छी मिलने वाली है। लेकिन क्लास बी में आपको थोड़ा-थोड़ा आपको कॉन्ट्रैक्टर के पास जाना पड़ेगा, उसको बोलना पड़ेगा कि भैया अच्छे से वर्क कर, थोड़ा सा जल्दी काम कर, यदि वो बहुत स्लो काम कर रहा है, ठीक है ना। तो बहुत सारे फैक्टर रहते हैं, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा एक फैक्टर था। सेकंड फैक्टर ये होता है कि यदि कोई ओनर है घर का, वो कॉन्ट्रैक्टर के साथ वर्क तो कर रहा है, कॉन्ट्रैक्टर उसने हायर किया है, लेकिन जो मटेरियल होगा वो किसका होगा, ओनर का होगा, ठीक है। तो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टर की प्राइस या उसका जो लिमिट है पैसे का वो कम हो जाता है। कितना हो जाता है, 200 से 300 स्क्वायर फीट लेता है। ये सारी चीज़ें हम लॉकडाउन के अकॉर्डिंग बता रहे हैं आपको, ठीक है ना, क्योंकि आपको पता है कि लॉकडाउन में काफ़ी ज़्यादा असर पड़ा है सभी पर। तीसरा फैक्टर आता है हमारा, यदि ओनर है कोई, यदि वो सेल्फ वर्क कर रहा है, मतलब जो मिस्त्री वाला काम होता है कि लेबर को अटेंड करना, लेबर से वर्क कराना, इस तरीके का काम आपको कौन देखेगा, सिर्फ और सिर्फ ओनर देखेगा। यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टर का कोई भी रोल नहीं होगा, ठीक है ना। सारा काम आपको लेबर से कराना है, आपको सुबह से लेकर शाम तक वहाँ पर रहकर काम कराना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो लेबर है आपके सिटी के अकॉर्डिंग मिल जाएगी, जिस हिसाब से भी आपको चाहिए। अच्छी लेबर चाहिए तो थोड़ा सा पैसा अच्छा लेना देना पड़ेगा उसको, मीडियम की है तो पैसा उस हिसाब से, है ना। ये डिफर कर सकते हैं, इसलिए हमने इसकी रेंज आपको यहाँ पर नहीं बताई है, ठीक है ना। ये था आपको थोड़ा सा नॉर्मल क्राइटेरिया कि हम इस तरीके से Construction Cost को फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आपको कम लगेगी क्योंकि यहाँ पर सिर्फ कॉन्ट्रैक्टर ही काम करेगा, वो सिर्फ उसका मटेरियल लेगा, सिर्फ मटेरियल के लिए आपको पैसा देना है, मतलब आप लाकर रखेंगे, और यहाँ पर आपको मटेरियल और आपको वर्क दोनों चीज़ें करानी पड़ेगी। यहाँ पर आपको विदाउट मटेरियल वर्क करना है, इसलिए हमने तीन कैटेगरी काम की है। मतलब आपको सिर्फ जाकर कॉन्ट्रैक्टर से बात करना है, वो सारी चीज़ें आपको करेगा, सारे मटेरियल लाकर आपको देगा वो, ठीक है ना, वर्क वो कराएगा। अब हम यहाँ पर ये चीज़ देखते हैं थोड़ा सा कि जो अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट है, तो यदि हम मटेरियल की बात करें, अप्रोक्सीमेट में यदि मटेरियल कितना लगता है, एक मटेरियल लगेगा और एक आपका क्या लगेगा, लेबर लगेगी। लेबर और मटेरियल कितना लगेगा, तो देखिए एक जनरल आइडिया है ये कि आपका 60 से 70% तक क्या लग जाता है, मटेरियल लग जाता है, और लेबर इसकी लग जाती है 30 से 40% तक, ठीक है ना। एक ये जनरल कैलकुलेशन है अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट निकालने के लिए कि 60 से 70% आपका मटेरियल लगता है टोटल कॉस्ट का, और टोटल कॉस्ट का 30 से 40% आपको लेबर को देना पड़ता है, ठीक है।
अब यदि हम बात करें थंब रूल की, कि थंब रूल के अकॉर्डिंग हमें किस तरीके से वर्क करना पड़ेगा, तो देखिए यदि आपका थंब रूल हम बताते हैं आपको, थंब रूल की यदि हम बात करेंगे स्टूडेंट, तो यहाँ पर आपका आएगा जो स्टील होता है एक, ठीक है ना। अब स्टील है आपका, यहाँ पर स्टील लगेगा 24.6% टोटल कॉस्ट का, ठीक है। स्टील लगता है, सीमेंट लगेगी आपकी, सीमेंट टोटल कॉस्ट की कितनी लगेगी, 16.4%, ठीक है। सैंड भी लगेगा आपका, सैंड लगेगा आपका 12.3% के अकॉर्डिंग। फिर लगता है आपका एग्रीगेट, एग्रीगेट लगेगा आपका 7.4%, ठीक है। आपका पूरी बिल्डिंग खड़ी हो गई। अब बिल्डिंग में आपको क्या चाहिए रहता है, फिनिशिंग और फिटिंग चाहिए रहती है। तो यदि हम फिनिशिंग की बात करें तो फिनिशिंग में आपका जो चार्ज लगता है, फिनिशिंग में आपका चार्ज लगेगा 16.5 और फिटिंग में आपका जो चार्ज है वो लगेगा 22.8% टोटल कॉस्ट का, ठीक है ना। एक ये जनरल थंब रूल है, इस तरीके से हम वर्क कर सकते हैं, ठीक है ना। आपको इसमें थोड़ा सा डिफर कर सकते हैं, जैसे कि आपको ज़्यादा डिफरेंस आपको नहीं आएगा, ठीक है ना। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि फिनिशिंग और फिटिंग की हमने बात की है, तो फिनिशिंग में बहुत सारे वर्क होते हैं। जैसे यदि हम बात करें फिनिशिंग के लिए तो आपको वर्क कराना पड़ेगा पेंट के लिए, ठीक है, आपको वर्क कराना पड़ेगा टाइल्स के लिए, आपको वर्क कराना पड़ेगा ब्रिक्स के लिए। तो ये कितना परसेंट होगा ये भी हम देख लेते हैं। ये 4 से 5% तक रहता है, ठीक है। टाइल्स का 7 से 8% रहेगा और ब्रिक्स का आपका 4 से 5%, ठीक है। इसी तरीके से फिटिंग, फिटिंग बहुत सारे तरीके की होती है स्टूडेंट। देखिए विंडो होती है, डोर होता है, ठीक है, विंडो डोर हो गया आपका, इसके बाद प्लम्बिंग, ठीक है। इस तरीके से आपको और भी कर सकते हैं, जैसे इलेक्ट्रिसिटी है आपकी, ठीक है ना। यदि हम यहाँ पे ई से इसको हमने डिनोट कर दिया है, क्या, इलेक्ट्रिसिटी से, तो इलेक्ट्रिसिटी कितनी हो जाएगी आपकी, इस तरीके से हम देख सकते हैं। विंडो के लिए आपका कितना होगा, 2 से 3%, ठीक है ना। और डोर, विंडो के लिए 2 से 3% होता है, और डोर्स के लिए आपका 3 से 4% तक, और प्लम्बिंग में आपको थोड़ा सा ज़्यादा खर्च करना पड़ता है, यहाँ पे 5 से 6% तक हो जाता है। इलेक्ट्रिसिटी भी आपको अच्छी क्वालिटी लगानी पड़ती है, इसलिए ये डिफर कर जाता है 6 से 8% तक। और एक और चीज़ होती है इसमें सैनिटेशन। सैनिटेशन में यदि हम बात करें तो 4.4 से 5% तक आपका डिफर करता है, ठीक है। विंडो, डोर, प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिसिटी, ये मतलब इलेक्ट्रिसिटी जो कि है आपका 6 से 8% और सैनिटेशन है आपका 4 से 5%। तो इस तरीके से आप इस चीज़ को फाइंड आउट कर सकते हैं ठीक है ना। जो भी हमने आपको डिपेंडिंग फैक्टर बताए हैं, देखिए जो भी हमने आपको यहाँ पे जो चीज़ें बताई है ये सिटी वाइज डिफर कर सकती है, ठीक है ना। इसमें आपको ये नहीं पूछना है कि सर हमारी सिटी में इतना लग रहा है तो कैसे करेंगे, ये एक जनरल क्राइटेरिया हमने आपको प्रोवाइड किया, ठीक है ना। बाकी जो आपका कॉन्ट्रैक्टर होता है वो सारी चीज़ें बता देगा। यदि आप खुद सिविल इंजीनियर है, साइट पर वर्क करते हैं, तो ये चीज़ें आपको खुद पता लग जाएगी, ठीक है ना, कि इस तरीके से हम वर्क करा सकते हैं, ठीक है ना। इसमें कम नहीं पड़ेगा आपको कोई भी मटेरियल, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप किसी भी Construction Cost को फाइंड आउट कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो सबसे इजी तरीका होता है वो होता है हज़ार से बारह सौ स्क्वायर फीट तक का घर ले लेते हैं हम नॉर्मली, ठीक है ना, यदि क्लास बी की बात करें तो। लेकिन क्लास ए में आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी की सारी चीज़ें मिलेगी आपको, tiles, fence, door, window, quality of material, सारी चीज़ें बहुत अच्छी मिलेगी, ठीक है ना। तो जो भी आजकल चीज़ें लेती हैं वो हम हज़ार से बारह सौ तक ले लेते हैं। तो आई होप आपको आज का ये वीडियो समझ में आया है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन स्टूडेंट्स के पास आपके पास सबसे पहले पहुंचते रहे। और आपसे एक चीज़ और हम बोलेंगे कि इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप खुद इसका एनालाइज कर सकें, ठीक है ना। आपको बार-बार वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े, आपके पास स्क्रीनशॉट रहेगा, आप उसका नोट्स बना लीजिए और आप उसको कैलकुलेट करके देखिए, ठीक है ना। तो अब मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for the watching.